इस मॉड्यूल में हम डाटा एनालिसिस करने से पहले जो डाटा ऑर्गेनाइजेशन करते हैं हम, उसका पहला स्टेप जो है वो किसी भी डाटे की डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है, यानी Frequency Distribution उसकी, उस पर गुफ्तगू करेंगे। Frequency Distribution बिल्कुल आम सी बात है, जैसे आप क्लास सिक्स सेवन में पढ़ते थे और मैथमेटिक्स में ग्राफ्स बनाते थे, तो उसी तरह का ग्राफ बनाने की बात है। ये ग्राफ, जैसे मैंने ग्राफ पेपर का भी इमेज यहाँ इसीलिए लगाया कि आपके जहन में आएगा कि हम क्लास एट नाइन टेन में ग्राफ पेपर इस्तेमाल करते हैं और मुख्तलिफ़ तरह के डाटा को हम ग्राफ पे रिप्रेजेंट करते थे, और टू डायमेंशनल ग्राफ्स होते हैं, ये एक्स एक्सिस है और वाई एक्सिस है। मसलन अगर मुझे ये ड्रॉ करना हो कि मैं देखना चाहता हूँ कि लोगों के नंबर ऑफ़ फॉरेन विजिट्स और उनकी अवेयरनेस अबाउट अदर कल्चर्स, इनके दरमियान मैं ग्राफ ड्रा करना चाहता हूँ कि कौन कितनी दफ़ा मुल्क से बाहर जाता है और जो जितनी दफ़ा बाहर जाता है क्या उसके साथ साथ उसका उन कल्चर्स का अंडरस्टैंडिंग जो है वो बढ़ती है या कम होती है, या कोई आपस में इनका है या नहीं। तो मैं एक ग्राफ पे एक तरफ एक वेरिएबल रख लूँगा, दूसरी तरफ दूसरा। मसलन एक्स एक्सिस पे मैं उनकी लेट से रखता हूँ कल्चरल अंडरस्टैंडिंग और वाई एक्सिस पे मैं रखता हूँ कि वो कितनी दफ़ा विज़िट करके आए। मैं इसको अदरवाइज़ भी रख सकता हूँ कि number of visits X axis पे रख लूँ और उनकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ अदर कल्चर्स जो है वो वाई एक्सिस पे रख लूँ। तो आप बुनियादी तौर पे अपने डाटा को एक दो एक्सिस के ऊपर ड्रॉ करते हैं और ऐसा करने को हम कहते हैं Frequency Distribution. एक मिसाल आप इसकी अगर देखना चाहें तो देखें, ये वो शक्ल है कर्व की जो आप स्टैटिस्टिक्स में जब भी पढ़ेंगे तो इससे वास्ता पड़ता है। इसको हम कहते हैं बेल शेप्ड कर्व। अच्छा, जब किताबों में ड्रॉ किया होता है तो असल में एक्स एक्सिस वाई एक्सिस वगैरह बनाए नहीं जाते, तो पता नहीं चलता कि यार ये ग्राफ की जो बेल शेप है ये आई कहाँ से है, ये बनती कैसे है। असल में क्या है कि आपने ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे दो चीज़ों के डाटे को आपस में ड्रॉ किया और वो डाटा लेट से कि ये था जो हमारे पास है। मैंने डाटा लिया कि एक्स एक्सिस पे कि किसी के नंबर ऑफ विजिट्स कितने हैं किसी जगह के।
और दूसरी तरफ मैंने निकाला उसकी फ्रीक्वेंसी देखी कि कितनी दफ़ा ये अकरेंस हुई है। हमारे पास एक ग्रुप है असातिज़ा का और हम ये देखना चाह रहे हैं कि यार इनमें से कितने लोग हैं जिन्होंने लाइब्रेरी को एक दफ़ा विज़िट किया है, कितने लोग हैं जिन्होंने लाइब्रेरी को दो दफ़ा विज़िट किया है, कितने लोग हैं जिन्होंने नौ दफ़ा विज़िट किया है, कितने लोग हैं जिन्होंने पाँच दफ़ा विज़िट किया है लाइब्रेरी को पिछले महीने में। और ये डाटा मैंने कहीं से कलेक्ट कर लिया। आप इसको किसी और तरह भी देख सकते हैं, जैसे स्लाइड में कि ये लोगों के नंबर ऑफ़ विजिट्स अब्रॉड हैं कि यार हमारे साथ पिछले साल में मुल्क से बाहर कितनी दफ़ा गए हैं। तो एक आप कह लीजिए कि नंबर ऑफ़ विजिट्स आगे आगे फ्रीक्वेंसी ये बता रही है कि पाँच दफ़ा ऐसा हुआ, यानी हमारे असातिज़ा पाँच हैं ऐसे जो एक दफ़ा बाहर गए। या जब मैं लाइब्रेरी की मिसाल दे रहा तो आप उससे देखना चाहें तो पाँच असातिज़ा ऐसे हैं जिन्होंने पिछले महीने लाइब्रेरी को एक दफ़ा विज़िट किया है। पंद्रह असातिज़ा ऐसे हैं जिन्होंने लाइब्रेरी को दो दफ़ा विज़िट किया है। चालीस असातिज़ा ऐसे हैं जिन्होंने लाइब्रेरी को छः दफ़ा विज़िट किया है। आप इसको विज़िट अब्रॉड समझ लें, विज़िट टू लाइब्रेरी समझ लें, जैसे भी वेरिएबल है कोई भी नाम रख सकते हैं। तो देखिए कि एक्स एक्सिस पे जहाँ नंबर ऑफ़ विजिट्स हैं वहाँ नंबर वन जहाँ लिखा हुआ है ग्राफ पे, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने एक दफ़ा विज़िट किया। और ये कितने लोग थे? ये पांच लोग थे। तो आप देखें कि उसके साथ जो लाइन ऊपर वर्टिकल चल रही है वो पाँच तक जाके रुक गई है। इसी तरह जिन्होंने दो विजिट्स किए अब्रॉड वो पंद्रह लोग थे, तो दो के ऊपर जो बार हमने ऊपर लाइन बनाई वर्टिकल एक्सिस के साथ वाई एक्सिस के साथ, वो पंद्रह पे जाकर रुक गई है। और इसी तरह आप हर लाइन को देखते जाइए और फिर ये सारी लाइनें जब आपके सामने आ गई तो इनको अगर आप एक कर्व के ज़रिए से यूँ मिलाते हैं जैसे ये मिला हुआ है, तो आपको उसकी ये डिस्ट्रीब्यूशन मिलती है। ये जो कर्व बना हुआ है इसके ऊपर, ये कर्व बुनियादी तौर पे डिस्ट्रीब्यूशन कहलाता है, जो डिस्ट्रीब्यूशन को रिप्रेजेंट करता है। और स्टैटिस्टिक्स में ये कर्व बुनियाद बनता है किसी भी डाटे को समझने के लिए कि उसकी डिस्ट्रीब्यूशन क्या है।